कि ये पीडीए नहीं है। अगर हम पीडीए का नारा दे रहे हैं तो पिछड़े दलित अल्पसंख्यक मुसलमान समाज को प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। इस धोखाधड़ी के खिलाफ हूँ, मैं इस धोखाधड़ी में शामिल नहीं होंगी। हम सिर्फ उनको वोट बैंक की तरह या उनको क्षेत्रों में रगड़ने के लिए और लड़ने के लिए नहीं छोड़ सकते। अगर पार्टी के ही लोग उनके ऊपर अनर्गल बयानबाजी करेंगे, यहाँ तक कि उनको विक्षिप्त तक अगर बोल दिया गया है, तो मैं समझती हूँ कि जो कद है उनका आहत होना उनका स्वाभाविक है। समाजवादी पार्टी अहम में भी है और वहम में भी है।
दोस्तों, ये है अपना दल कमेरावादी पार्टी की नेता पल्लवी पटेल। वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि ये अखिलेश यादव के ऊपर दलितों, पिछड़ों और अल्पसंख्यकों के साथ धोखेबाजी करने का आरोप लगा रही हैं। आपके मन में यह प्रश्न आ रहा होगा कि अभी तक तो पल्लवी पटेल समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव की तरफ से बोलती हुई नजर आती थी, तो आखिर ऐसी क्या वजह है कि अब ये अखिलेश यादव के ऊपर दलित पिछड़े अल्पसंख्यकों के साथ धोखेबाजी करने का आरोप लगा रही हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि अखिलेश यादव अक्सर पीडीए की बात करते हुए नजर आते हैं। अपनी कोई भी प्रेस वार्ता होती है, प्रेस वार्ता के दौरान ये पिछड़े दलित अल्पसंख्यकों की बात करते हैं। कोई भी इनकी रैली होती है, कोई भी मीटिंग होती है, उसमें ये पीडीए का राग अलापते हुए नजर आते हैं। लेकिन अभी अखिलेश यादव के सामने अपनी पार्टी की तरफ से तीन प्रत्याशियों को राज्यसभा में भेजने की चुनौती थी, तो अखिलेश यादव ने एक जया बच्चन को भेजा, जो 2004 से लगातार समाजवादी पार्टी की तरफ से राज्यसभा की सांसद हैं। दो और उम्मीदवारों को अखिलेश यादव ने अपनी पार्टी की तरफ से राज्यसभा के सांसद के लिए अपना प्रत्याशी बनाया है। इसमें एक सवर्ण समाज से आते हैं और एक दलित समाज से आते हैं। उसमें से भी दलितों में भी वो जाटव समाज में से आते हैं। तो जो अखिलेश यादव के द्वारा अपने प्रत्याशियों का चयन किया गया है, इसी की आलोचना करते हुए पल्लवी पटेल ने अखिलेश यादव के ऊपर दलित पिछड़े अल्पसंख्यकों के साथ धोखेबाजी करने का आरोप लगाया है। उनका साफ-साफ कहना है कि अखिलेश यादव पीडीए की बात करते हैं, लेकिन जब इन्हें राज्यसभा में प्रत्याशी समाजवादी पार्टी की तरफ से भेजने थे तो इसमें इन्होंने पीडीए को रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया, पीडीए का ख्याल नहीं रखा। एक सवर्ण जाति से बना दिया, एक कायस्थ जाति से बना दिया और एक दलित जाति से। इसमें ना तो अल्पसंख्यकों को उनका रिप्रेजेंटेशन मिला, ना मुसलमानों को मिला, ना ही पिछड़े समाज से आने वाले किसी वर्ग को मिला। एक दलित समाज से आने वाले व्यक्ति को बनाया भी तो उसका दलितों में कोई भी जनाधार नहीं है।
जो दलित समाज के प्रत्याशी समाजवादी पार्टी की तरफ से बने हैं, ये जाटव समाज से आते हैं और आप सभी लोग जानते हैं कि जाटव समाज मायावती का कोर वोट बैंक माना जाता है। तो राजनीतिक समीकरण के हिसाब से भी ये दांव अखिलेश यादव का गलत है, क्योंकि जब तक मायावती हैं तब तक समाजवादी पार्टी के साथ जाटव समाज सिर्फ एक सांसद बना देने से नहीं जुड़ेगा। तो कहीं ना कहीं पल्लवी पटेल के द्वारा जो अखिलेश यादव के ऊपर आरोप लगाया गया है, इसमें दम नजर आता है। अखिलेश यादव चाहे कितना ही पीडीए की बात करें, चाहे इनके प्रवक्ता कितना ही पीडीए की बात करें, लेकिन कहीं पर भी इनकी कार्यशैली के अंदर नजर नहीं आता है कि ये पीडीए को रिप्रेजेंटेशन देते हुए नजर आते हैं। अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी के जो प्रवक्ता टीवी चैनल्स के ऊपर आते हैं, आप उनके ऊपर भी नजर डालिए। सबसे ज्यादा कौन आपको टीवी चैनल्स के ऊपर समाजवादी पार्टी की तरफ से नजर आता है? तो एक नाम आपको हर टीवी चैनल्स के ऊपर नजर आता होगा और वो है अनुराग भदौरिया। ये राजपूत समाज से आते हैं। मैं मानता हूं कि अनुराग भदौरिया प्रमुखता से समाजवादी पार्टी की बात को टीवी चैनल्स के ऊपर रखते हैं, लेकिन इसके अलावा एक जूही सिंह नाम की प्रवक्ता आती हैं, मनोज यादव काका आते हैं। तो ज्यादातर समाजवादी पार्टी की तरफ से यही तीन प्रवक्ता हमें देखने को मिलते हैं। कभी भी आप लोगों ने किसी निषाद जाति से आने वाले व्यक्ति को समाजवादी पार्टी का प्रवक्ता नहीं देखा होगा। कभी भी आप लोगों ने धोबी, कुर्मी, मौर्य, ये जो तमाम पिछड़ी जाति हैं, इनसे आने वाले किसी भी व्यक्ति को समाजवादी का प्रवक्ता आप लोगों ने नहीं देखा होगा। तो किसी भी कार्यशैली के अंदर अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी पीडीए को रिप्रेजेंटेशन देते हुए नजर नहीं आती है। सिर्फ पीडीए का राग अलापने से, हर मीटिंग में पीडीए का मुद्दा उठाने से, हर जगह पिछड़े दलित अल्पसंख्यकों की सिर्फ बात करने से ही पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव के साथ नहीं जुड़ेगा। मुसलमान समाज एक मुश्त होकर समाजवादी पार्टी को वोट करता है। अगर अखिलेश यादव चाहते तो जो राज्यसभा सांसद बनाए गए हैं, इसमें किसी एक मुसलमान को शामिल कर सकते थे, किसी एक पिछड़ी जाति से आने वाले व्यक्ति को शामिल कर सकते थे और किसी गैर जाटव दलित को शामिल कर सकते थे। तो राजनीतिक तौर पर, राजनीतिक समीकरण के तौर पर अखिलेश यादव की एक बहुत बड़ी गलती यहां पर नजर आ रही है और इसी वजह से जो पल्लवी पटेल हैं वो अखिलेश यादव के ऊपर दलित पिछड़े अल्पसंख्यकों के साथ धोखेबाजी करने का आरोप लगा रही हैं। और मैं मानता हूं कि उनका आरोप एकदम सही है और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आने वाला जो लोकसभा चुनाव है इसमें अखिलेश यादव को अगर दो तीन सीट आ जाए तो आप समझिए कि बहुत बड़ी बात है, गनीमत है। दो तीन सीट से ज्यादा अखिलेश यादव को लोकसभा चुनाव में नहीं आने वाला है। और इसके बाद जो विधानसभा चुनाव आएगा उसमें भी कोई बहुत खास प्रदर्शन समाजवादी पार्टी का नहीं होने वाला है, जब तक अखिलेश यादव अपनी राजनीतिक रणनीति में बदलाव नहीं करते हैं। आप सभी लोग क्या सोचते हैं कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। बाकी चैनल पर नए हो तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यहाँ पर मेरी आईडीज आप सभी लोगों को मिल जाएंगी। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैंने डाल दिया है, आप लोग वहां पर जाकर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। बाकी मुलाकात करता हूं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।